Hello friends, good morning, नमस्ते and welcome to my vlog. तो बच्चे दोनों स्कूल गए हैं और हस्बैंड भी गए हैं आज ऑफिस। और आज एकदम रेनी रेनी सा वेदर है, तो लग ही नहीं रहा है कि सुबह का टाइम है। तो नहाना और ये सब करके मैं जा रही हूँ नीचे, जो भी अपस्टेयर्स का काम फिनिश करके। तो मैं जाते जाते नीचे वीर के कपड़े भी ले जाऊँगी। स्कूल से आएगा तो सबसे पहले कपड़ा वो चेंज करेगा, तो उसे सबसे पहले क्लोथ्स चाहिए। और मैं नीचे आ गई और बाहर देखा तो एक्चुअली यस्टरडे नाइट से हैवी रेन हो रहा है और कहीं काउंटीज़ में तो बहुत ज़्यादा रेन था, तो स्कूल्स और सब कुछ बंद भी थे और डिले थे। यहाँ पे इतना ऐसा कुछ था नहीं, पर वेदर तो ख़राब था यहाँ पे ही। तो मैं बाहर निकली तो पूरा रेनी रेनी था। सुबह जब मैं वीर को ड्रॉप करने गई तो भी इतना हैवी रेन था ना, डर लग जाए, इतना हैवी था आज। और यहाँ पे हमारे फ्रंट साइड का ट्री पे कुछ बचा नहीं है, तो नेस्ट यहाँ पे बनाया था बर्ड्स ने, वो दिख गए। हर साल लाइक जब ये सीज़न आता है ना फॉल, उसके बाद जब और पत्ते चले जाए ना, उसके बाद नेस्ट दिखता ही है एवरी ईयर जब से हम यहाँ रहने आए हैं तब से। तो इस साल भी दो नेस्ट देखे मुझे। देखिए बहुत अच्छा लगता है जब आपके घर के बाहर ट्रीज़ हो, ऐसी जगह पे कोई नेस्ट बनाए, तो बर्ड्स ऐसी ही जगह पे नेस्ट बनाते हैं जहाँ वो कंफर्टेबल फील करते हैं। और अभी हुआ है टेन फिफ्टीन सुबह का, पर अंधेरा अंधेरा सा है बाहर, एकदम रेनी रेनी सा है। तो मैंने घर में थोड़ा सा एटमॉस्फेयर अच्छा लगे उसके लिए लाइट्स थोड़ी सी ऑन कर दी। और वेदांत जब एक तीन साल का था तब का ये पिक्चर, और वीर जब सिक्स इयर्स का था तब का ये दो पिक्चर्स यहाँ पे रखे हैं। और लग नहीं रहा है ना कि अभी सुबह का टेन ए एम हुआ है, टेन फिफ्टीन ए एम। और आज मुझे थोड़ा सा cleaning भी करना है। सोचा है घर पे कोई नहीं है ना तो मैं cleaning का काम भी कर लूँ एक एक्स्ट्रा। घर पे कोई ना कोई हो ना तो किसी ना किसी वजह से लाइक बिज़ी हो ही जाते हो आप लोग। तो आज रेनी सा वेदर है, तो वेदांत के साथ मैंने सुबह ही बात की कि आज मैं dinner में एकदम हेल्दी सा, टेस्टी सा, यमी सा और विन रेनी विंटर स्पेशल कुछ बनाऊंगी। उसी के लिए वेजिटेबल्स बाहर निकाल रही हूँ फ्रीज फ्रीज में से। थोड़ा सा इसे मैं प्रोसेस करके रखूँगी, प्रोसेस इन द सेंस थोड़ा सा चॉपिंग और उससे पहले जो cleaning वो सब करके रखूँगी, क्योंकि हस्बैंड जब घर पे नहीं होते हैं ना तो मुझे बच्चों को दोनों को ड्रॉप करना भी होता है और दोनों को पिक करने के लिए भी जाना होता है। और वेदर भी ख़राब है तो मैंने सोचा मैं प्रॉपर प्रिपरेशन कर लूँ dinner के लिए।
अभी मैं बेसिक सा ही करूँगी, सब चॉप, सिर्फ चॉपिंग ही, बाकी मैं क्विकली बाकी कर सकूँ। जब बच्चे लोग स्कूल से आए तो मैं गर्मा गर्म उनको सर्व कर सकूँ। तो यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं और साथ में गार्लिक, और यहाँ पे पैन में ऑलिव ऑयल डाला है थोड़ा सा और इस तरह से टू हाल्फ्स करके यहाँ पे डाल दिया है। गार्लिक डाला है, साथ में जिंजर भी डाला है और थोड़ा सा सॉल्ट डालूँगी। बाद में मैंने इसमें फ्रेश वाली टर्मरिक भी डाली, जो मैं आ, मुझे बाद में याद आया तो मैंने वहाँ पे आ, इसमें डाल दिया एक इंच जितना पीसेस, और इसे कवर करके लो फ्लेम पे सॉफ्ट होने दूँगी। और यहाँ पे एग प्लांट और कैरेट और ऐसी सब चीज़ें मैं यूज़ करूँगी। पटेटो, कॉलीफ्लावर, जुकीनी, जो भी मुझे सूप में या फिर आप कुछ स्ट्यू बना रहे हो तो उसमें जाए, ऐसी ही चीज़ें मैंने निकाली है। तो रेडिश भी बैकयार्ड में अभी थोड़ा सा है तो मैं दो ले आई बाहर से। तो ये सब चीज़ें मैं सबसे पहले ऐसी चीज़ें हूँ ना जो मैं फुल यूज़ करूँगी, लाइक ब्रोकली, कॉलीफ्लावर, उसको मैं बेकिंग सोडा वाले पानी में डीप करके रख दूँगी। तो सबसे पहले सिंपल वाटर से मैं इसे कर लूँगी वॉश, और उसके बाद बेकिंग सोडा वाले पानी में एटलीस्ट 15 टू 30 मिनट्स तक मैं रखूँगी। कैबेज को भी अच्छी तरह से रैप करके रख दिया। सिलिकॉन वाला जो कवर होता है ना उससे बहुत अच्छे से कवर हो जाता है, तो फ्रेश भी रहता है। और यहाँ पे पानी में मैंने बेकिंग सोडा डाल दिया है, हल्का सा विनेगर भी डाला है मैंने, दो तीन ड्रॉप्स, इतना बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। और ये सब चीज़ें होती है ना जिसकी हम स्किन्स नहीं निकालते हैं, तो ऐसी चीज़ों के लिए इस तरह से बेकिंग सोडा वाला पानी में डाल के रखो ना तो थोड़ी इम्प्योरिटीज़ क्लीन हो जाती है, थोड़ी नहीं अच्छी खासी क्लीन हो जाती है। तो मैं जो जो स्किन्स के साथ यूज़ करने वाली हूँ ये सब चीज़ें यहाँ पे डालूँगी। और कॉलीफ्लावर को भी थोड़ा सा इस तरह से छोटे पीसेस कर लूँगी ताकि पानी अच्छे से अंदर तक जाए, ताकि कोई भी अंदर बग हो या फिर कुछ भी इम्प्योरिटीज़ हो वो निकल जाए। और यहाँ पे जो छिलका और ऐसी चीज़ें बची है ना, इसको भी मैं वेस्टेज नहीं जाने दूँगी। बैकयार्ड में मैंने कॉम्पोस्ट वाला एरिया बनाया है, वहाँ पे इसे यूज़ कर लूँगी। और यहाँ पे टमाटो सॉफ्ट होने लग गए हैं तो थोड़ा सा पलट दूँगी और दूसरी तरफ भी पका लेंगे। और उसके बाद इसकी स्किन निकालेंगे और इसकी पेस्ट बना लेंगे जिसको हम यूज़ करेंगे स्ट्यू में। आप चाहो ना तो टमाटो पेस्ट या टमाटो प्योरीज भी यूज़ कर सकते हो जो रेडीमेड अवेलेबल होती है। और आज मुझे बनाना है घी। एक्चुअली मंदिर के लिए घी ख़त्म हो गया है तो मैं साथ में घर के लिए भी थोड़ा सा बना लूँगी। तो सुबह सुबह यही काम चलता रहता है, सब बेसिक प्रिपरेशन और ऐसी कुछ चीज़ें जो करके रख दूँगी ताकि मुझे दौड़ के स्कूल जाना पड़े ना तो भी कोई प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे टमाटर सॉफ्ट हो गए और इजीली स्किन निकल आ रही है तो मैं स्किन निकाल लूँगी यहाँ पे और उसके बाद इसे मैश कर लूँगी। और यहाँ पे थोड़ा सा येलो कलर दिख रहा है ना, वो इसलिए है कि मैंने टर्मरिक इसमें डाल दिया है।
तो ये हमारा एक फ्लेवर रेडी हो गया है जो स्टू मैं बनाने वाली हूँ उसके लिए। और इस तरह से फ्रेश टमाटर डालेंगे ना तो फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और पेस्ट या रेडीमेड टमाटो सॉस होता है उससे थोड़ा इतना अच्छा फ्लेवर नहीं आता, जो फ्रेशनेस आनी चाहिए वो नहीं आती है। और आज कई दिनों के बाद, कई दिनों नहीं कई महीनों के बाद मैं बना रही हूँ, ऑलमोस्ट लाइक ईयर होने वाला है, मैंने बनाया ही नहीं था मेरा फेवरेट। और मुझे याद आया मैं कोई क्या करूँ lunch में, थोड़ा सा हेल्दी भी खाना था और क्विक बन जाए ऐसा खाना था, तो मुझे याद आ गया तो कुछ चटपटा भी हो जाएगा। तो यहाँ पे पानी ले लिया है थ्री कप्स, उसमें डाल दिया है अजवाइन, जीरा, रेड चिली पेस्ट और थोड़ा सा डाला है जिंजर और सॉल्ट डालूंगी। तो मैं बना रही हूँ khichu, जो ट्रेडिशनल होता है और नाश्ते में हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा खाया जाता है। सॉल्ट डालने के बाद यहाँ पे डालूंगी मैं ऑयल, थोड़ा सा ही ऑयल डाला है, आप चाहो तो एक चम्मच तक डाल सकते हो। और यहाँ पे एक से डेढ़ दो पिंच जितना बेकिंग सोडा डालूंगी। एक्चुअली इसमें संचर पाउडर जाता है, वो मेरे पास आज मुझे मिला ही नहीं था, पर मिला नहीं तो मैंने बेकिंग सोडा डाला। और यहाँ पे जो पीनट ऑयल होता है ना वो यूज़ करेंगे तो एकदम ट्रेडिशनली जो मिलता है ना ऑथेंटिक फ्लेवर आएगा इसमें, पर ये अवेलेबल ना हो तो रेगुलर ऑयल डाल सकते हो। अब ये पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना, थोड़ा सा फ्लेवर टेस्ट कर लीजिए, सॉल्ट या ऐसी कुछ चीज़ें कम हो तो आप डाल सकते हो इस स्टेज पे। और इसे बॉईल आने तक, बॉईल एक अच्छा सा बॉईल आ जाए तब तक इसे हमें कुक करना है। स्टोव को कर दिया है मैंने एकदम लो फ्लेम पे और यहाँ पे जाएगा एक कप चावल का आटा, राइस फ्लावर, जो रेगुलर हम यूज़ करते हैं ना रोटी या ऐसी चीज़ें बनाने के लिए, वही डाला है यहाँ पे। डालने के बाद हमें इस तरह से कोई स्पैचुला का जो लकड़ी का हो ना उसका इस तरह का पार्ट लेके इसे मिक्स करना है। कोई भी लम्स इसमें ना रहे तब तक मिक्स करना है। और मैं सेसमे सीड्स डालना गई थी भूल, तो यहाँ पे डाल दिया, मुझे याद आ गया यहाँ पे। और स्टव अभी लो फ्लेम पे है, एकदम लो फ्लेम पे। इसे हम बाद में भी कुक करेंगे, ये बेसिक प्रोसेस है। तो मैंने स्टीमर रख दिया है और यहाँ पे प्लेट को भी ग्रीस कर लिया था ऑयल से। तो जो ये मिक्सर बनाया है ना इसे इसमें लेंगे निकाल और इसे कर देंगे स्प्रेड। और ये स्टीमर में कम से कम 10 से 12 मिनट तक इसे पकाएंगे अच्छी तरह से। और उसके बाद नाइफ से चेक कर लेंगे, पता चल जाएगा कि ये रेडी हुआ कि नहीं। मीनवाइल मैं वेजिटेबल्स जो रखी थी ना वो भी अराउंड आधा घंटा हो गया था, तो मैंने सोचा उसको मैं इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में, बहुत छोटे भी नहीं, इस तरह के पीसेस में चॉप कर लूँ। तो ये रेडी करके मैं फ्रिज में रख लूँगी। यहाँ पे मैंने एक ऐश गोर्ड भी निकाला, जो विंटर मेलन बोलते हैं शायद इसे, तो इसे निकाला मैंने यहाँ पे और इसको भी मैंने चॉप कर लिया साथ में। थोड़ा सा मेरे पास था जब मैं लास्ट वीक में इडली सांभर बनाने के लिए लाई थी।
तो वेजिटेबल्स यहाँ पे आप पम्पकिन्स और स्वीट पटेटो ऐसी चीज़ें यूज़ कर सकते हो अपने पसंद के हिसाब से। ग्रीन बीन्स को भी यूज़ कर सकते हो, जो भी वेजिटेबल्स आप चाहो इस तरह की अपने पसंद की सूप में या इसमें जाए ऐसी चीज़ें यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे कॉर्न, कैरेट्स और बीन्स वाला जो फ्रोज़न पैकेट था उसमें से मैंने एक कप जितना निकाल लिया। और यहाँ पे ऑलमोस्ट रेडी हो गया है मेरा khichu. तो ये khichu है ना, जैसे ही रेडी हो तो तुरंत ही खाना है, एकदम गर्मा गर्म। तो इसे सर्व कैसे करना है वो बताऊंगी। सर्व करने की भी एक अलग ही, अलग ही तरीके से होता है, तभी अच्छा फ्लेवर आएगा। और khichu इस तरह से लूज़ वाला भी होता है और क्यूब बन सके ऐसा भी होता है, तो वो मुझे इतना पसंद नहीं है। इस तरह से लूज़ वाला बहुत ही टेस्टी लगता है। अब ऊपर से रेड चिली पाउडर डालेंगे जितना आपको पसंद हो, जितना खा सको। और ऊपर से हल्का सा ऑयल डाला है यहाँ पे, ट्रेडिशनली खाते हैं ना तो अच्छा खासा ऑयल रहता है। और पीनट ऑयल ही डालना है, पीनट ऑयल से ही एकदम परफेक्ट टेस्ट आएगा। और अभी मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ तो मेरे मुंह में पानी आ रहा है, इतना पसंद है मुझे khichu. और उसके साथ मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पपया और पोमोग्रेनेट सीड्स भी निकाले थे रात को यस्टरडे, तो वो निकाल लिए। और घर पे मैं अकेली हूँ तो मैं अभी जैसे ही बना ऐसे ही खा लूँगी। गर्मा गर्म बाहर रेनी सीज़न हो और ये खाने का जो मज़ा हो ना, वो एक बार खाए ना तब भी पता चले, वरना पता ना चले कि इसका फ्लेवर क्या होता है। विंटर के सीज़न में अच्छा खासा खाया जाता है और मानसून में भी खाया जाता है। और नवरात्रि का टाइम होता है ना तब तो बहुत ज़्यादा खाया जाता है ये khichu. ओवरऑल बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, समर के सीज़न में ही नहीं खाया जाता, वरना हम जब कॉलेज और ऐसी जगह पे जाते थे ना तब ये बहुत खाते थे। और आज डिश वॉशर भी एम्प्टी करना बाकी ही था। सुबह इंडिया फ़ोन किया मम्मी के साथ, एक घंटा बात की। आज घर पे अकेली ही थी, ऐसा कुछ करना नहीं था। पहले सोचा था मैं पहले cleaning कर लूँ, फिर सोचा आज कई दिनों के बाद बात करनी है। इंडिया में मेरे कज़िन की मैरिज भी आ रही है, तो कई सारी बातें होती है ना पेरेंट्स के साथ हमारी। वहाँ होते हो तो आप जाओ तो कई सारी बातें हो जाती है। यहाँ पे रहते रह के मिस भी बहुत करते हैं और जो अच्छे ऐसे मैरिज और ऐसे इवेंट्स आती है तो बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, तो बात करके थोड़ा सा मन अच्छा हो जाता है। तो पेरेंट्स के साथ ऑलमोस्ट लाइक एक से डेढ़ घंटा तक मैंने आज सुबह सुबह बात की। और मैं आज सोचा था cleaning तो कर ही लूँगी, क्योंकि कई दिनों से पेंडिंग था। हम लोग बाहर भी वैकेशन पे भी जाके आए, तो उसके बाद थोड़ा सा किचन वाला पार्ट और ऐसी पार्ट थोड़ा सा डर्टी हो ही जाता है, तो बेसिक cleaning ही किया था आने के बाद। तो मैंने सोचा आज मैं प्लेटफॉर्म भी पूरा क्लीन कर लूँगी और उसके ऊपर जो भी चीज़ें हैं उसको अच्छे से अरेंज भी कर लूँगी और इसे भी वाइप करके क्लीन कर लूँगी। वैसे समर का टाइम नहीं है पर फिर भी डस्ट और ऐसी चीज़ें तो आ ही जाती हैं।
और किचन प्लेटफॉर्म को मैं कुछ ऐसा कोई लिक्विड या केमिकल यूज़ करके नहीं करूँगी, जो किचन में हम बर्तन के लिए सोप यूज़ करें हैं ना, डिश सोप, उसी को यूज़ करूँगी और उसी से वाइप करूँगी। तो ये प्लेट्स और ऑयल वाली प्ले ऑयल वाली ट्रेज़ और ये सब अच्छी खासी डर्टी हो ही जाती है। हमारे इंडियन cooking में वैसे भी तड़का इतना ज़ोरदार लगता है ना कि आसपास जो भी एरिया हो ना, वो सब पे कुछ ना कुछ छींटे ऐसे उड़ जाते हैं कि जिसे अच्छे से सोपी वाटर से क्लीन करना पड़ता है। और ये वॉल है ना पीछे वाली, ये तो बहुत फ्रिक्वेंटली लाइक एवरीडे क्लीन करती हूँ, फिर भी इतनी जब भी क्लीन करूँ तो ऐसा ही लगे कि ये इस पर कई दिनों से कुछ किया ही नहीं। क्योंकि एक बार कुक करो, आप वाइप करो और दूसरी बार कुक करो ना तो सेम ही हालत हो जाती है। वैसे तो चिमनी है पर फिर भी ऑयल इतना उड़ता ही है कि ये चिपक ही जाता है। साथ में स्टव को भी सिंपल ही क्लीन करूँगी। कपड़े को मैंने हॉट वाटर में सोपी हॉट सोपी वाटर में डिप करके यूज़ कर रही हूँ ताकि अच्छे से वाइप कर सकूँ। और ये माइक्रोफाइबर का जो सिंपल सा क्लॉथ आता है वही है, उससे बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। और इसे सोप से ही एक बार क्लीन कर लो ना तभी अच्छा क्लीन हो जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा लिक्विड या केमिकल या विनेगर या बेकिंग सोडा भी बहुत ज़्यादा ये रॉक पे यूज़ करेंगे ना पत्थर पे, तो फिर उसकी थोड़ा सा तो डैमेज होता ही है। तो मैं ट्राई करती हूँ कि इस ईयर में एक या दो बार ही इस तरह से कुछ विनेगर या बेकिंग सोडा या लिक्विड से इसे क्लीन करूँ। बाकी के टाइम पे मैं इस तरह से सोपी हॉट वाटर हो ना उसी का यूज़ कर लेती हूँ, तो अच्छा खासा एकदम परफेक्ट क्लीन हो जाता है, एकदम शाइनी सा हो जाता है। साथ साथ में जो भी यूटेंसिल्स और जो भी चीज़ें आ रही थी सबको मैं क्लीन कर रही थी। वैसे लास्ट टाइम मैंने क्लीन किया उसके और अब, अब तक के बीच में ऑलमोस्ट टू एंड हाफ मंथ्स हो गए इस तरह से डीप cleaning किए। रेगुलर cleaning के सिवा इस तरह से डीप cleaning भी ज़रूरी होती है, वरना किचन का पार्ट ऐसा होता है ना कि कुछ ना कुछ स्टिक हो ही जाता है। और मेरा किचन है भी अच्छा खासा बड़ा, तो ये किचन का पार्ट और ये सब क्लीन करते करते भी मुझे ऑलमोस्ट वन आवर जैसा लग गया। और साथ में मैंने सिंक मेरा बाकी रह गया क्लीन करना, तो मैं नेक्स्ट डे क्लीन किया सिंक को सुबह। और अभी क्लीन करते करते मुझे ये मनी प्लांट दिख गया, तो एकदम लॉन्ग वाइनी जैसा हो गया है, इसके बहुत सारे लीव्स नहीं है। तो मैंने पहले सोचा इसे मैं अभी टच नहीं करूँगी, विंटर का टाइम है, पर एकदम कुछ ग्रोथ भी नहीं हो रहा और कुछ भी, तो मैंने रिस्क ले लिया। तो इसको मैं इस तरह से पानी में डाल लूँगी। ये जो अभी है ना वो सॉइल के साथ है, तो थोड़ा सा इस तरह से क्रॉस कर कट करके तीन पार्ट कर दिए और इसे मैं रख लूँगी किचन में। वैसे मुझे इस तरह से इंडोर प्लांट्स का भी बहुत ज़्यादा शौक़ है, पर क्या होता है ना जब भी हमें बाहर जाना होता है दस पंद्रह दिन के लिए भी और इंडिया जाए ना तो आ, इसकी टेक केयर करना बहुत ही प्रॉब्लमेटिक हो जाता है।
जितना भी आप अरेंज करके जाओ ना, पर आप एक ह्यूमन आके इसमें पानी नहीं डालेगा ना, तब तक ये इतना सर्वाइव करने में प्रॉब्लम करते हैं। वैसे मनी प्लांट और ऐसी चीज़ें इतना प्रॉब्लम नहीं करती है, पर सम प्लांट्स ऐसे होते हैं ना, पीस लिली और ऐसी चीज़ें जो बहुत ही सेंसिटिव होते हैं। तो ये सब करते करते मैंने कर लिया सब कुछ क्लीन और dinner की प्रिपरेशन करके मैंने चॉप करके वेजिटेबल्स को भी फ्रिज में रख लिया है। तो अभी टाइम ऑलमोस्ट वीर को लेने जाने का हो गया, ये सब करते करते टाइम अभी हुआ है 1:28, तो मैं 1:30 के अराउंड निकलती हूँ घर से वीर को लेने जाने के लिए। वीर को लेके आऊँगी और वीर कुछ खाना खाएगा और उसके साथ कुछ भी थोड़ा बहुत टाइम पास करेंगे और उसके बाद मुझे अराउंड 3:30, 3:40 के अराउंड वेदांत को लेने जाना पड़ेगा और हस्बैंड नहीं है तो मुझे वीर को लेके उसको लेने जाना पड़ेगा। तो आ, और इस टाइम पे ट्रैफिक इतना डेंजरस होता है ना, बहुत ही ट्रैफिक होता है। 5 मिनट का रास्ता भी आपको 15-20 मिनट लग ही जाता है। तो बच्चे दोनों आ गए हैं और वेदांत आया उसके बाद ही मैं बनाऊंगी ये। वीर के लिए तो एक्चुअली उसने आज आके कुछ खाया नहीं क्योंकि lunch अच्छी तरह से करके आया था, तो मैं उसके लिए जो वेजिटेबल्स चॉप रखी थी ना उसका ही कुछ बना लूँगी, वो स्ट्यू खाएगा नहीं। और मैंने बैकयार्ड में से थोड़ा से धनिया और स्प्रिंग अनियन और गार्लिक के थोड़ी पत्तियाँ ले ली और अभी करी पत्ता भी है मेरे पास, गराज में रखा है ना, तो अच्छा सा सर्वाइव कर, कर जाता है, विंटर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता। तो यहाँ पे घी गर्म हो गया, तो अंदर थोड़े से सूखे ड्राई स्पाइसेस डालूंगी लाइक बे लीफ और दालचीनी, जीरा डाला है, थोड़ा सा कैरम सीड्स डाला है और यहाँ पे मैंने ब्लैक पेपर कॉर्न डाला है होल, और साथ में यहाँ पे एक शैलोट डाल दिया है, गार्लिक की थोड़ी सी पत्तियाँ डाली है और इसको हम थोड़ा सा हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। और यहाँ पे एक स्मॉल मैंने पटेटो और जो वेजिटेबल्स चॉप करके रखी थी ना वो सब साथ में ही डाल देंगे, अलग-अलग डालने की ज़रूरत है नहीं। अब क्या करना है, घी में इसे अच्छे से हमें रोस्ट करना है। अ, इसे कुक ऐसे हंड्रेड परसेंट कम्प्लीटली कुक नहीं कर देना है, पर इसे अच्छे से घी में रोस्ट करना है, तो उससे जो फ्लेवर आएगा ना बहुत ही अमेजिंग आता है इसे। तो अराउंड तीन से अराउंड तीन से चार मिनट, थ्री टू फोर मिनट्स में यहाँ पे इसे इस तरह से मीडियम जैसी फ्लेम पे करूँगी कुक। उसके बाद यहाँ पे around one and half tablespoon डाला है रागी का आटा और वन टेबल स्पून डाला है राइस फ्लावर। रॉ ही है तो हम वेजिटेबल्स के साथ उसे भी कुक कर लेंगे। इसे आप के सूप में थिकनेस भी आ जाएगी और थोड़ा सा हेल्दी वर्जन भी हो जाएगा। बाहर से आप सूप या स्टू के अलावा कुछ मटेरियल लाओ ना तो उसमें होता है कॉर्न स्टार्च, जो हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता, या फिर मैदा होता है। तो इस तरह से रागी का भी यूज़ हो जाएगा। आप चाहो तो थोड़ा सा एक चम्मच और डाल सकते हो, थोड़ा सा थिकनेस और ज़्यादा करने के लिए, पर मैं थिकनेस के लिए कुछ ऐसा डालूंगी जिसकी वजह से ये और ज़्यादा ठीक हो जाएगा। तो मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है और जो टमाटो कुक किया था ना उसकी पेस्ट बना के डाल दिया है। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे जाएगा पानी। Around four to four and half cups इतना पानी डाला है मैंने। आप चाहो तो आपके पास स्टॉक हो वेजिटेबल स्टॉक या ऐसा कुछ तो फिर वो डाल दीजिए तो फ्लेवर अलग ही लेवल का आएगा। पर यहाँ पे अच्छी खासी वेजिटेबल्स डाली है ना तो पानी का भी अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। तो अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक उबाल आ जाए उसके बाद यहाँ पे सॉल्ट को एडजस्ट कर लेना है। और चिली पाउडर या ब्लैक पेपर आप अपने पसंद के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर देना है और इसे हम कवर करके अच्छे से प्रेशर कुक करेंगे। आप चाहो ना तो यहाँ पे मैगी मसाला जो टेस्ट मेकर होता है ना वो भी एक चम्मच डाल दो, या फिर इस तरह का कोई भी फ्लेवर वाला मसाला हो ना वो डाल सकते हो, उससे फ्लेवर अच्छा आएगा। पर इस तरह का स्टू या ऐसा चीज़ बनाओ ना तो एकदम बेसिक सा हो ना फ्लेवर तो अच्छा लगता है। तो थ्री मिनट्स मैं इसे करूँगी प्रेशर कुक। और वीर के लिए जो वेजिटेबल्स कट किए थे ना उसी में से मैंने मिक्स वेजिटेबल जैसा ऑयल में डाल के सिर्फ कुक कर लिया है। और यहाँ पे डोसा पे सिलांट्रो, स्प्रिंग अनियन डाला है और चीज़ डाला है और मैंने ब्लैकबेरीज वॉश कर ली है। तो यही था वीर का लंच। उसके बाद वेदांत को लेने गए तो बाहर देखिए आज बहुत रेनी था ना तो सभी जगह पे पानी पानी जैसा हो गया, तो सभी क्रीक्स एकदम पानी पानी से भर गए थे। और तीन मिनट्स कुक होने के बाद इसे मैंने प्रेशर रिलीज़ कर लिया। तो यहाँ पे हाफ कप कुक राइस डाला है मैंने, स्प्रिंग अनियन और सिलांट्रो जाएगा। तो कुक राइस की जगह पे आप चाहो तो थोड़े से नूडल्स भी डाल सकते हो। और यहाँ पे राइस इसलिए डाला कि मुझे पूरा ये हेल्दी बनाना था, कोई भी मैदा या ऐसी चीज़ें मुझे इसमें डालनी ही नहीं थी। और हाफ कप कुक राइस डाल दिया है ना तो इससे थिकनेस भी आ जाएगी और एक फ्लेवर भी आ जाएगा। और ये रेडी है सर्व करने के लिए। और साथ में जाएगा गार्लिक ब्रेड। आज वेदर भी ऐसा है ना, थोड़ा सा ठंडा रेनी, तो गार्लिक ब्रेड वेदांत के लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने गार्लिक, सिलांट्रो और थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग सॉल्ट डाल दिया है और थोड़ा सा ऑलिव ऑयल और बटर के साथ कर देंगे मिक्स। तो इसे सिंपल सी ब्रेड के ऊपर स्प्रेड कर देंगे और टोस्टर ओवन में टोस्ट कर लूँगी मैं। थोड़ा सा मैंने इसे बॉईल करने के रख दिया तो ये रेडी टू सर्व है। तो इस तरह का आप बना लो ना स्टू या ऐसी चीज़ें तो खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। जब पर्टिकुलरली रेनी या ठंड की सीज़न हो तो आपको कुछ लाइट भी खाना हो तो आपका डाइट का भी वो हो जाएगा और एक अच्छी सी टेस्टी सी रेसिपी भी आप खा सकते हैं। तो हमारे घर में जब भी रेनी हो और ठंडा हो और कुछ ऐसी चीज़ खाना हो तो इस तरह से वेजिटेबल स्ट्यू बनता है। तो मशरूम और ऐसी चीज़ें भी डाल के बनाती हूँ, पर इस तरह से ये एकदम सिंपल वाला है। और ये एकदम क्रिस्पी सी यमी सी 350 डिग्री पे मैंने कुक कर ली ब्रेड।
तो वेदांत अभी खाएगा, हस्बैंड अभी आए नहीं है ऑफिस से, तो हस्बैंड आने के बाद हमारा lunch होगा। वीर को सॉरी dinner होगा। तो वीर का हो गया है dinner, वेदांत का हो, और हो गया है। और हस्बैंड के और मेरे लिए मुझे बटर का यूज़ नहीं करना था, हेल्दी ही खाना। तो यहाँ पे टमाटो, क्यूकम्बर और सिलांट्रो को चॉप कर लिया है और एक एवोकेडो मैंने यहाँ पे कट कर लिया है। तो एवोकेडो टोस्ट बनाऊंगी, तो ब्रेड को एकदम सिंपल सी टोस्ट करूंगी, कुछ भी बटर या घी कुछ नहीं लगाऊंगी, ऐसे ही। और उसके ऊपर ये जाएगा vegetables, salt, red chilli pepper और थोड़ा सा जाएगा लाइम जूस, बस इतना ही। एकदम परफेक्ट एवो लाइक गुआकामोले जैसा हो जाएगा, हेल्दी वाला। और ब्रेड को मैंने ऑलरेडी टोस्ट कर ली थी, कुछ भी नहीं लगाए बिना ऐसे ही क्रिस्पी कर ली थी और उसके ऊपर ये स्कूप करके रख दीजिए। और ये आप स्टू के साथ खाइए ना तो आप गार्लिक ब्रेड को भी भूल जाएंगे, एकदम यमी सा हेल्दी सा। तो इसी के साथ आज का vlog भी ख़त्म करते हैं। I hope आप लोगों को vlog पसंद आया तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं अगले vlog में।